आज हम बात करने वाले हैं characteristics of tourism product, कि tourism product कैसा होता है, क्या उनके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। तो बहुत ही सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, जैसे कोई ह्यूमन बीइंग होता है वैसे कोई प्रोडक्ट भी होता है, पर जो मेन चार कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उसके बारे में हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो जो सबसे पहला है वो है इंटेंजिबिलिटी। इंटेंजिबिलिटी का मतलब ये होता है कि प्रोडक्ट को आप देख नहीं सकते, छू नहीं सकते before its purchase and consumption. Example लेते हैं, जैसे नॉर्मल प्रोडक्ट में क्या होता है, मुझे कोई लैपटॉप खरीदना है तो मैं, मैं किसी लैपटॉप स्टोर पे गया और वहाँ पे उनको बोला कि मुझे आप दिखाओ कि मुझे कौन सा लैपटॉप लेना है। तो मैंने देखा लैपटॉप, उसको थोड़ा बहुत यूज़ भी किया, फिर मुझे पता चला, फिर जाके मैंने लैपटॉप खरीदा। पर tourism product में ऐसा नहीं होता। जैसे कि आपको कश्मीर घूमने जाना है तो जब कश्मीर का पैकेज आपको डिलीवर होगा, जब आप घूमने जाओगे, जब कश्मीर में आप साइट सीइंग करोगे, तब जाके आपको पता चलेगा कि एक्चुअली में प्रोडक्ट है क्या। ठीक है, तो इसको बोलते हैं इंटेंजिबिलिटी। जो मैंने ऑरेंज में मार्क किया है वो इंपॉर्टेंट है। तो इंटेंजिबिलिटी का मतलब ये होता है कि the product cannot be directly seen और टेस्टेड और felt before its purchase and consumption. ठीक है, परचेज कंजप्शन करने से पहले आप प्रोडक्ट को देख नहीं सकते, टेस्ट नहीं कर सकते, उसको फील भी नहीं कर सकते। तो for example hotel rooms, air tickets, rafting वगैरह, ये सारा आ गया। जो भी tourism products है उनका जो मेन कैरेक्टरिस्टिक्स है वो है इंटेंजिबिलिटी। तो सेकंड वन इज इनसेपरेबिलिटी, कि tourism product को आपको, टूरिज्म के जो प्रोडक्ट्स हैं उसको आप सेपरेट नहीं कर सकते फ्रॉम इट्स सर्विस प्रोवाइडर्स। जैसे आपको होटल में जाना है, होटल की जो लग्जरी है उसके मजे लेने हैं, ठीक है, तो आपके पास होटल चल के आ नहीं सकता, आपको होटल के पास जाना पड़ेगा। ठीक है, जैसे आपको खाना खाना है, रेस्टोरेंट में जाके खाना खाना है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि बाहर से खाना ऑर्डर कर लो, मैं बोल रहा हूँ कि आप रेस्टोरेंट में जाना है, वहाँ पे जो एटमॉस्फेयर है वहाँ बैठना है और वहाँ जाके आपको खाना खाना है। ठीक है, तो आपको रेस्टोरेंट में जाना पड़ेगा, रेस्टोरेंट चल के आपके पास नहीं आएगा। तो इसको बोलते हैं इनसेपरेबिलिटी। ये भी एक tourism product की खासियत होती है, एक कैरेक्टरिस्टिक्स होती है जिसको हम बोलते हैं इनसेपरेबिलिटी। तो पहला वाला जो था वो था इंटेंजिबिलिटी, सेकंड जो है इनसेपरेबिलिटी।
थर्ड है tourism products are perishable. Perishable का मतलब ये होता है कि आप इसको स्टोर नहीं कर सकते, ठीक है। जैसे कि मैंने कोई ट्रेन की टिकट खरीद ली पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त के लिए मैंने कोई ट्रेन की टिकट खरीद ली, उस टिकट को मैं सोलह अगस्त में यूज नहीं कर सकता, उस टिकट को मैं चौदह अगस्त में यूज नहीं कर सकता, ठीक है। तो इसको आप स्टोर करके रख नहीं सकते, एक बार आपने खरीद लिया तो खरीद लिया। So tourism products cannot be stored, ठीक है। The last one is absence of ownership. You cannot own a tourism product, ठीक है। जो मैन्युफैक्चरर होता है, जो सर्विस प्रोवाइडर होता है, वही ओन करता है टूरिज्म प्रोडक्ट को, उसी का ही होता है प्रोडक्ट। वो उसको बार-बार क्या है, रेंट पे देता है। That's a kind of rental, uh, ownership आप बोल सकते हो। जैसे कि आप होटल में जाते हो, होटल आपका नहीं हो सकता, आप जाके होटल में रह सकते हो एक दिन के लिए, उस कमरे को आप खरीद सकते हो, बट पार्शियली। जो ओनरशिप होता है वो ट्रांसफरेबल नहीं होता, ठीक है। आप टैक्सी में जाते हो तो आप ये नहीं बोल सकते कि भाई ये टैक्सी मेरी है, आप ऐसा नहीं बोल सकते। आपने पैसा दिया है टैक्सी से एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए। रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हो, ये आप बोल नहीं सकते कि वो रेस्टोरेंट मेरा है, ठीक है। कश्मीर घूमने जाते हो, कश्मीर का पैकेज टूरिज्म प्रोडक्ट है, आप ये नहीं बोल सकते हो ये कश्मीर मेरा है, नहीं बोल सकते ना, ठीक है। तो जो चार मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो है इंटेंजिबिलिटी। इसका मतलब होता है कि आप इसको डायरेक्टली देख नहीं सकते, फील नहीं कर सकते या टेस्ट नहीं कर सकते परचेज करने से पहले। सेकंड जो है वो है इनसेपरेबिलिटी, आप इसको अपने सर्विस प्रोवाइडर से सेपरेट नहीं कर सकते। Third, tourism product is perishable, इसका मतलब इसको आप स्टोर करके रख नहीं सकते। Fourth one is absence of ownership, तो ओनरशिप को आप ट्रांसफर नहीं कर सकते।